क्यों तरवाज यहाद आपको चेकरने का लिए है अलो फल्ट पर टिक देश्क करने का लिए है अलो फल्ट पर टिक देश्क करने मिला तो मैं यही समझता हूं कि मांगने से कुछ नहीं मिलका है सिर्फ सर्धा भक्ति सोग करने से भगवान को या बबाबा को जो मन में बात आती है वो अपना देही देते हैं इसलिए हम आज ही आये तो हमने कुछ नहीं मांगा सिर्फ और सिर्फ एक बात की सर्चा हम अपने मिन में कर रहे थे और वो है कि वैसे तो हिंदुस्तान अस्तर पर लेकिन बिहार में हमारे के हां खास करते हैं यह जो कुमारी रखियां हैं नवाली के रखियां हैं उनके साथ दुस्कर्म की घटनाएं बहुत वह रहे हैं इस कम से कम हम लोग की वेशी वेटियां जिनका अस्मत रूतर जा रही है या जो इसकार हो रही है ऐसा दुम्हां हो यह हमने जरूर मन में बात करते हैं इस तारीकों सब्सक्राइब कि विशुद्धुरूप में हम बुल्दी आये हुए हैं अपने स्वास्त कारणों से और तीस को हम आये हैं और छे तक महां रहने का मेरा काज कर्म था जुबिन प्रकास एम्स में घंगारान भुस्पितल में हैं सारे काजों का संपाधन के व्रांत पांच तारिक जो आज ह है लीजर ऐसा महसूस हो रहाता कि आज कोई काउंड नहीं है तो हम प्राया हजमेर आते हैं बावा के चरणों में कुण माथा को टिपते हैं आज महीं वर्सूस मेरी एक रंपरा रही है साल में दो साल में कर साल में एक दो वार भी तो एक दिन का मेरा लीजर थार को हम हैं इन की इच्छा हुई कि हमजी दिश्कर लुएं इसी उद्देश से हम यहां पर आये हैं कर चुके करके दिस लिया है कि देखिए हम इस बात में विश्वास करते हैं जहां कहीं भी जो प्रतिश्ठीव जगह है यह वहां पर मांगने से यह सरदाभगति दिखनानी पहले है हम इस अश्थां से सबागते हैं और जब कभी भी हम आये हैं कि कुछ मांगा नहीं कि सिर्फ हो सिर्फ अगर मांगते हैं कि हम में यह सलाहियत रहत कि आपके करते हैं यही हमको आप दीजी और हम तुदकिस्मत हैं कि इस मान्य में पता नहीं जब कभी वुद्गार होता है तो हम यहां चले आते हैं और हम बाबा का क्या प्रमेश्वर का बहुत जादे शुकुजार आपको हम इसके लिए शुक्रियादा करते हैं कि इस अजमेर नगरी में और खासर चड़ाज्वस्थान में हमारी उस बात की चर्चा है या सुचना है कि 20 अप्रील को पार्लेमेंट 3 अस्टेट पर हम दोग एक धरना प्रतसंग का पार्ज करन करना है आप कोई अउगत करा लेना चाहते हैं कि हिंदुस्तानी अवाम मोचा सिप्र का जन्म हुआ वो इस बात के लिए जन्म हुआ कि जितन मांजी नो महिना तक भिहार का मुखमिंत्री रहा था और उस दर्म्यान में उसमें 34 निर्णय जन्म पयोगी था वो लिया था उस निर्णयों को अनुपालन करने से मेरी सोच में राज तो बदलती रहते रहता है अनेक मंत्री आते हैं जाते हैं लेकिन बिवस्था में कोई चेंज नहीं आए शक्तर ब्रस के अजादी के बाद म चाहिए इसलिए हम 24 निर्णय लिया था सब को बढ़न करने में समय लगेगा लेकिन उसमें एक मेरा निर्णय यह भी था जिसकी सर्षा आपने कि हमने जात की बात नहीं करें हमने कहा है कि गरीव और अमीर जो ही जात हिंदुस्तान या संसाथ या विहाद में है उसमें सब डिये और रच्षण की वरस्ता होनी चाहिए जब आरेक्षण में ऐसी प्रव्याद्ध करम साब में जो से समाजिक बिख्ण कों से जो पिछले हैं उनको अलट चाहिए तो मेरे समय में चाहे सवर्ण हो जाहे शिरूकर स्कें लोग को जिसमें से ध्शनिक सम्टा नहीं है उ बहुत गरीब होने के चलके उसकी समाजिक जिती लिए खराब रहती है। मसलन सवर्ण की बात लीजिए एक सवर्ण गरीब भरती वच्छी है इम्मे पास कर गई है। जो भी हो गाउरी की बात आजाती है तो ए समाजिक वश्ता को खराब है। यह हमारे हिंदुस्ताने अवामुटा सवर्ण की मिलती रही है। आरक्षन ही एक जरिया है जिससे इस तरह की आप रूतियां वह दूर हो शकते हैं। जी नहीं, यहां पर हम थुला सार डिफरेंट ओपिनियन रखते हैं। जो हो सकता है, कुछ लोग बाहरी लोग हैं या हमारे साथी लोग हैं तो हमसे कहीं कभी खपा भी होते हैं। हम आरक्षन की बात तो करते हैं कि आरक्षन होना चाहिए। अम्बेदकर साहब ने जब आरक्षन की जवस्ता की बात आई थी और महात्मा जी जब वास्क में हो गए थे लोग उने कहां सत्रहमा दिन बीद जाने के बात कि महात्मा जी अगर दुनिया से चल जाएंगे तो अम्बेदकर साहब आपके बड़ी बढ़नामी होगी बिहार की बीक आइसे काम करें कि विकास वह इसी के लिए सैक्षिनय शैंख डिड करों से और समाजीश्चिक में से कमजोरि मुए वर्यविया आरक्षं के विश्ता की बात होंने की अगर कमी है तो उसमें और जोड़ दिया अगर उसमें कहीं इस तरह की बात हो जाए तो बावा सहाब करना था कि अरक्षान का लाव छोड़ देना चाहिए ताकि दूसरे जो नीशे सब्के के लोग है उनको वराच्षान का लाव मिलना चाहिए यह उनकी खल्पना थी है हम कहते हैं कि स्रूल कास्ट या अंठ अबके के लोग की जो आज दैन्य स्थिति है उसके और आपस में जो मत्भींता है और अच्छा क्या वसकता है वो इसलिए है कि हमारे जो सिक्षा प्रणाली है उसमें दोस है आज सत्तर व्रस आजादी के बाद हे आज हम जो सिक्षा परदान्त कर रहे हैं अपने बच्चों को वो दो प्रकारगी सिक्षा है एक तो बड़े लोग हैं जो बड़े-बड़े कॉन्वेंट में पढ़ाते हैं 20 लाग 25 लाग 15 लाग सलाना खर्च करते हैं और यह वैसा है जो सरतारी बिद्धार में पढ़ता है जो चेट्टाई पर सबरन करें बच्चे जोगरी हैं उनके इस्तिती ही है कि अनिंप्लाइट होते जा जा रहे हैं और जो बड़े लोग हैं पैसा वालय वो अपने बच्चों को बढ़ियाबर यहां इस चे में पढ़ा करके उनको बढ़ियां शिक्षा देते हैं और वाई हटू अपना जी ने भी नारा दिया था कि राश्क्रती का बेटा हो या भंगी का संतान सब को सिच्छा एक समय का से बात आशक्तर वरस में हम लोग कर दिये होते तो आप कलपना कीजिए जर्माजी फ्रांस में या रशा में चाइना में 6 वरस का बच्चा होता है तो इसके पास मोटी चाह देखो तुम्हारा बेच्चा 6 वरस का हो गया कि सरकारी स्कूल में एडमीशन नहीं दिलाया तो लोग दिला देते हैं अब जो लीजे छे वरस के बच्चा एडमीशन सरकारी में लेता है खाना कप्रा लगता एक साथ खेलना अब 20 वरस तक वहां रहता है तो जो बच्चा 14 15 वरस तक एक साथ चाहे भंगी का बेटा हो गरीब का बेटा हो सवर्ण का बेटा हो जिसका हो एक साथ पंधर के समय है हमारे इतने भी काजकारी में और हम सुनते हैं कि दोहजार आदमी से कम नहीं हो रहेंगे महागडबंदन को हमने इंवाइट नहीं कि हमरा अपना मुद कि महागडबंदन की बात आएगी साजी से सुन्च की बात आएगी कमंधिनों पोड़ाम बने गात हो गात हो गात है इसे हम आठ अप्री को